असलाम अलेकुम आज हम बनाने जा रहे हैं चुकन लजानिया हाफ कब तेल गरम हो रहा है यह मैंने ली है दो मीडियम साइज कटिवी प्यास 9 कलियां बड़ी बड़ी लसन की और 12 हरी मिरच्य ली है अगर आप छोटी कलिया ले रहे हों लसन की तो 20 ली जेगा गरम टेल में फ्यास आइड कर देंगे ररां आऔर 2, 2 हरी मिरच्य कर देंगे चाहरा याई इसमें नमक कर देंगे इस पियास पिंक हो गई है बढे करेंगे इसमें एड़ कर देंगे हम बूला वा का समय आदा किलो खीकन का कीमा कर देंगे ने स्टॉर्ट को कर देंगे दो बड़े बड़े कटिमे टमाटिस में आट कर देंगे 6 इन टीजपून चिली फ्लेक्स में अड़ कर देंगे अपने अपने टेस्ट के अगर आपके पास हो तो आप इसमें जरूर डालो एक टिबल स्पून इसमें जो आपके पास हो एक टिबल लाएक शेट के उविकले एक टिबल स्पून इसमें रैक चिली गालिच शार शेट के लिए डालीच शेट कर देंगे II medium size कटी हुई शिम नमी चैट कर देंगे लें को मीडियम पे रखेंगे और और ब्रै कर देंगे मेरी चिकन तो फ्राइ करते करते ही पक गई अगर आपकी चिकन पकती नहीं है तो आप इसको धब कर स्लो फ्लेम पे पकाएं टेबल स्पून बक गरम अगर कर दो टेबल स्पून इसमें मैदा डाल ढो जाएं स्लो फ्लेम पे इसको प्राई कर लेंगे ठोड़ा हृद पिंक हो गया है यह बून बून आपके इसमें दूदं एक कर देंगे दो कप दूद एट कर दिया धाई कप दूद एट कर दिया है इसमें मिक्स कर देंगे हाफ टी स्पुन इसमें ब्लैक पेपर पाउडर एट कर देंगे टेस्ट के साब से नहां कर देंगे इसको गाड़ा होने तक पका लेंगे इतना गाड़ा हो गया है यह अब गैस ओफ कर देंगे डिश को ग्रीसिंग करेंगे ऑल से वाइट शॉस इस पर स्प्रेड कर देंगे लजानिया शीट रखेंगे आपको लजानिया शीट एक एक करके पानी में डालकर बॉइल करना होगा 10 मिट तक एक साथ आप मड़ा लिएगा वना एक दूसरे को यह चिपक जाएंगे यह दूसरा शीट रख देंगे अब यह कीमा इस पर स्प्रेड कर देंगे कीमा मैंने स्प्रेड कर दिया है अब कीमे पर मॉजेला चीज प्रेड कर देंगे चीज मैंने स्प्रेड कर दिया है अब लजानिया शीट रखेंगे वापस से दूसरी रखेंगे वाइट स्प्रेड कर देंगे इस पर अब इस पर कीमा डालेंगे कीमा डाल दिया है अब चीज डालेंगे इस पर मॉजेला चीज देखिए मैंने इस पर चीज प्रेड कर दी है अब टोस्टर ओवन में बेक कर रहें कर देखिए इसको पंदरा मिनिट में यह बेक हो चुका है 220 डिग्री सेल्शियस पर इसके अंदर मैंने कच लगा दिया है चिकन लजानिया तयार है अगर आपको मेरी रेसिपी पसना आती है तो अब इस लाइक करें शेयर करें और में चाहिए को सब्सक्राइब करें बेल अकल को दबाना भी ना पूंदें कर दो